पूर्ड पर आपको जी एसके इसको जी एस बोलेंगे मां सब जनरल स्टडी के कुछ ब्योरे दिख रहे हैं एक धासू सा शब्द वनावरण कितना फॉरेस्ट एरिया है और घनत्य के अधार पर बनके प्रकार और सरकारी आधार पर प्रकार रक्षित संरक्षित आरक्षित आप सोच रहे होंगे कि यह सौरब दिवेदी तो यूपी का हालचाल लेने की यात्रा पर गए थे यह सब जीएस की पढ़ाई क्यों करने लगे का ऐसे कि हम दरोगा बनना चाहते हैं और आज जब हम आपसे मुखातिव हैं तो साले 9000 के लगबग भरतियां आई हैं यूप आई कर रहे हैं उसकी और हमको इन लोगों ने बताया है कि दरोगा का इम्तियान बहुत मुश्किल होता है तो आप देख लो यह हमारे प्रदेश का भविष्य है थाकी वर्दी धारी है इन मैंसे कुछ दरोगा बनेंगे यह बनोगे ना है क्या नाम है विकास कुमार लिका टॉइन ही लुओं से बात करेंगे और यह बात्चीत कहां पreो रही हिए ये बिजनौर झिला है बिजनौर शहर है यह हमारे नएबने मित Straßen रहे हन का नाम विकास दानीं की है कोचिंग संस्थान है तो आप मैंसे कई लोगों ने कहा था कि ललनन टॉक बेढ़ें लेकिन एक प्रोफेशन में जा रहें ओकमेल होने कि कुछ भी रहें ऐसे तेयार होने के लिए पने जाना रहें आपका नाम क्या है शर शीफ gy rivermore अभी लुक épo नहीं कि आप त्छी नियु धन्हे शिर कि अजयना पड़नेकम आपाइ बताई तो शीफक्रीय किये अपने क्या पढ़ाई की है सार मैं डियो मीद्विर मैं देट मैट से बीस्सी किया है ये सर फिर ये दरोगा बनने का इरादा कैसे आया सर अब खुद से मतलब की खुद का था कि अपना कुछ करना है इसलिए लड़कियों को अब कोई बिजनिस तो कराता नहीं लेकिन अगर हम जॉब के लिए ट्राय करेंगे तो हम कर सकते हैं तो इसलिए सब्सक्राइड़ को लड़कियों को नहीं करवाए जाता सर ये रहता है कि इतने पैसे बिजनेस में लगाएंगे तो उससे अच्छा मून की शादी में लगा देंगे शादी में पैसे लगते हैं यह सर मैं एक जाट कम्मुटी से करती हूं और हमारे यह शादी में बहुत वाला सिस्टम आप बढ़ाईए आप प्यस्ट किये हुए हैं एक सेकंड भाई सुन लो सुन लो बात में चर्चा करना जब यह शूट हो जाए ठीक है तो जैसे आपने प्यस्ट किया है इशोर ने चाहा आपकी महनत रही तो आप दरोगा भी बन जाएंगी तो पैसे किस बात दरोगा पैसे देता नहीं है यह सर पीचे से कह रहे हैं कि लेता है सच इस तरह सी लेने के लिए बोल रहे हैं मुझे इस तरह से लेने भी नहीं है आपके जैसे बाद और अफसर बनेंगे और तभी यह ब्रस्टाचार दूर होगा तंखा भी ठीक ठाक होती है मेरे क्याल से प्रस्टाचार कहीना कहीं हमी से शुरू होता है और हमी से खतम होता है आपने बहुत दुरूस्त बात कहीं बड़े-बड़े समिनार का भी जिस यही होता है है न हम सब लोग किसी दूसरे पर उंगली उठाते रहते हैं तो आपने जब यह इरादा किया कि आपको पुलिस म थी तो उनको इसा है मैं करनी पाऊंगी उनका क्यूंकि कोई इंट्रेस्ट नी है कि हां मेरी जॉब यह होता है कि अगर एक्साम के लिए जॉब लग जई तो ठीक है नहीं लगी तो शादी तो इसकी करनी है मैं चाहता हूँ की इस तरह काभी कोई कानून बने सभाई साव बताइए कि मैं सही चाहता हूं कि गलत है एस तरह का कानून बने जैसे लड़कों की ऊपर यह दवाव होता है बाई कुछ ना कुछ कर नहीं मिज़ा था लड़कों की उपर ताकि एक आपका फाइनेशल सोर्स रहे नौकरी करो कारोबार करो लड़कियों के लिए भी वैसा ही होना चाहिए तो उसके आउंगा आउंगा तो उसके दो फाइदे होंगे एक तो यह दहेज का घंजट खतम होगा है लड़की खुद भी काम कर रही है आपका लड़का काम कर रहे हैं कि लड़के के कुछ सोने के पर होगे हुए हैं ऐसा दो नहीं है ना तो एक क्वैलिटी आएगी और तुसा लड़कों से भी बोज कम होगा जब लड़का लड़की दोनों काम करेंगे ग्रस्ती बढ़ यह चलेगी क्या नाम है पर यह देखो यह लड़का कह रहा है कि देहज नहीं लेगा और सुनो संकल्प के नाम पर नहीं लगए कि जितना जी ललकी के प्रिथा नाम पे भी नहीं लूगा नहीं लूगा सर मैं एक जाट कम्यूंटी से आता हूं आपर मतलब यह पर्था चलती है मैं यह आगे जिन लोगों को जानता हूं जो मेरे अपने हैं तो यह जंजट नहीं हरे अपर मतलब दहेज मतलब क्या होता है कि दुनिया दिखाना चाहती कि हमारे पास इतना कुछ आता है मतलब एक मानसिक्ता बन गई है कि मतलब लड़कियों की तरफ से इतना मिला कि भाई किसी को इतने मिल गए कि भाई यह बहुत ज्यादा रुपे हो गए मारे लिए तेरी शादी में क्या आया कितने की शादी हुई है हमारे यहां शादी में अगर लड़की है तो लड़की का पार्टनर आया जीवन साथी आया मतलब हमारे परिवार में एक मेल मेंबर जुड़ गया लड़ ना तो एक जो हमारी जुडिश्री है जुडिश्री में बैटे कुछ बकी लोग उसका एक तोड़ निकाल लेते हैं कि मतलब जो इसमें कानून में जिसके ओपर यह कोई दाराय लगेंगी इसको बचाया कैसे जा सकता है सर सबसे पहले तो थोड़ा टाइम लोगा दो मिन्ट हराम से तसल्ली से भाई सब सर में भी जाट कम्यूनिटी से बलॉंग करता हूं सब्से पहले दो सर एक बात है हमारे यहां जैसे आप पहले जमीन देखते थे अपसे पांस साल पहले पहले तक और अप देखते हैं सर जोग अगर लड़की की साधी के लिए जाएंगे तो प के लिए बोल लेकि तो अबशकता ही नहीं होती वो खुद ही बोलेंगे कि आपका है और हम दे देंगे सबसे बड़ी वात तो यह है मतलब सर लड़कों वालों का कुछ नहीं है लड़की वालों की मेंटिलीटी ऐसी है तुम तुमारा नाम क्या है जी मॉंटी चौधरी बेटे आदे भालक और कैमरा यहीं कहेंगे कि नहीं लेंगे पर कैमरा बंद होते ही दुनिया बदल क्यों जाती है शरुसका कारण है सिरु मॉंटी बता रहे हैं कि क्यों नहीं करेंगे और अपनी सच्छा से जो होगा वहम देंगे वह सब देते हैं और सर यह भी तो मेंटिलिटी लड़की वालों की गलत है कि गवर्मेंट जोब होगी हम तभी साधी करेंगे आप पूछ लीजिए यह मॉंटबी के ऊबर सरकारी नौकरी का प्रेशर इसलिए आए क्योंकि इसको शादी करनी है और शादी करने के लिए सरकारी नौक करने का सपना इसलिए था जब मैं बहुत छोटा था मैं राजनीतिक फैमिली से बिलोंग करता हूं मेरे दादा जी चारवार प्रदान रहे निरब्रोध ताउजी खाज समीती के चैर्मेन है सहकारी खाज समीती के तो जब हमारे यहां दरोगा जी का सबसे मजबूत पद कह जाता है एक कडिम आप देख लीजिए बोलते हैं कि दरोगा का चालान और पटवारी का मिलान कोई काट नहीं सकता तो इसलिए बचपन से जुनून था कि दरोगा जी दरोगा ना बन पाए तो पटवारी बनेंगे बन के से नहीं पाएंगा भरती पटवारी की आ रही है कल मॉंटी चौधरी जी की तकलीफ पर आप लोग जड़ा बताईएगा इधर भी पूछेंगे मॉंटी जी कह रहे हैं कि शादी के लिए राजी नहीं होते हैं मुझे बात बोलनी है अभी मॉंटी ने बोला कि लड़की वाले खुद से देते हैं तो जब लड़की वाले देत लड़के वाले क्यों नहीं कहते कि हमें नहीं चीह हमारे घर पर सब कुछ है क्यों दे रहे हो तुम यह सब बात तो एक सब्सक्राइब अरे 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 सुन लो भाई साब अभी जैसे हम नीचे आये तो चौधरी साब ने कहा कि भाई साब मिटाई खालो है ना कोई बड़ी मश्यूर सी मिठाई कांक थी नंदी स्वीट की दुकान थी नंदी इस वीडियो में में चन हो गया है तो हमने गाया कि भाई साब मेटा नहीं खाते हैं हमारा मन नहीं था वैंने मना कर दिया तो आप लोग भी सक्त принäll कर दो ना कि बिलकुल कोई नीचाइए और घर वालों को दो द्रहीच लोगे तो हम शादी नहीं करें गे। हो सकता है सर अगर कोई यह चाहिए कि मैं देज देज ना लूं यह चाहिए और लडगी वाला सूद देज आए तो मना नहीं करता है वो कहता है जो दिया अपनी बेटी को दिया हमें कहां दिया हमने तो भाई कुछ लिया ही नहीं हमने कुछ कहा है अपनी बेटी को दिया है भाई इसका दामाद बढ़तेगा यह बेटी बढ़तेगी इसमें एक स्ट्रक्शनल फ्लो है इस आर्गूमेंट में अपना बचाओ थोड़ा सा के बेटी को दिया है बचाओ और फिर इन्हीं लोगों के पास दहेज उत्कूइडन के मुकदमें भी विवेचना के लिए आएंगे तुम क्या कहोगे जी आता हुआ माल कौन जोड़ता है जब कोई देज मांगने के लिए लिए जाता ए तो वहां पर अपने मतलब सारी दिखाता है तो मेरे पालक देद्देग । बांडा सरकारी नौक्री उसका कहीना कहीन मतलब होता है कि मुझे कुछ मीले यार जब तुम्हारे पास ओलेडी जमीन है तुमारे बालक की सरकारी नौक्री ए खाओगे तो रोटी ही ये मुद्दे शादी के बाद आते हैं देखो भाई ये बहुत सारे यहां अभी आईगे आप लोग पास जरा समझतों ने बालकों ने सोच क्या रखा है हाँ जी दो जगे दो भाई हाँ हाँ जी बताए क्या नाम है आपका निकल चोधरी निकल चोधरी तो मॉंटी को जानते कि अफ्टी के बाद हमेसा हो जैसे इन्होंने कह दिया कि हमें देज नहीं लेना उसका साधिक अबाद जो है एक संतुलन मान लो कुछ भी मान सकते हो आप यह साधी के बाद हमेसा होते हैं है अरे सुन लो तौहीं शादी में काम आएगा यह इसलिए जो है मतलब कैसे तोड के साथ शाधी बात कर रहे हो में आध्र की बहन के लिए नो पर cali koo किसी को नहीं दिए तो किसी ना किसी कारण वाष कोई ना कोई पड़ेगा लड़की वालों को भी अब लड़के वालों को दोनों की मांसुक्ता जो है बिल्कुल बराबर करनी पड़ेगी देखो ऐसा है मैं चुकि यह मुद्धा बहुत जरूरी है इसलिए मैं आप लोगो कुछ पर्सनल इंफॉर्मेशन दे देता हूं आप लोगो भी मे अगर आप स्टेंड ले लोगे तो घरवाले छोड़ दोड़ी देंगे तो हमारी मांता ही नहीं है नालाइक निकल गया तो स्टेंड आपको लेना पड़ेगा एक तरीके से लड़के को यह सब जुम्मेदारी उठाने पड़ेगी को लड़के की वाइप है उससे आगे नह नहीं करेंगे रखने पड़ता है सारी जिंदगी लड़के आपनी साथ में पड़ेगा सारा घरचार जो है वह घर वाले तो उठाने आघर लड़की भी काम करती जो घर काम करती अगर वरकिंग नहीं भी है तो वह बहुत बढ़न है अगर कोई सिर्फ घर समाल रहा है तो ने घर का काम तो सबसे बड़ा माना जाता है चलिए तो ये कुछ बात दरोगा की शुरू हुई थी दरोगा से दहेट पहुंच गई क्या सॉल्व कर रहे हैं अच्छा ये भी बता दो तुम लोगो भी आईडिया होगा कि रेट क्या चला आजकल दरोगा का दूले की तौर प इसका कोई रेट नहीं है फ्लक्चुएट होता है जमीन ओहो दरोगा प्लस काश्तकार कितने बड़े हैं यह सब क्यों यह लड़के दहेज के पीछे पड़े रहते हैं क्या नाम है आपका पारूल चोधरी पारूल बताइए सर दहेज मना तो सब करते हैं लेकिन चाहिए अगर लड़की अगर अच्छी नाभी हो तो चलेगा लेकिन दहेज की बिना बिल्कुल नहीं चलेगा सर पारूल कह रही है और दुरुस्त कह रही है कि सबका यह ओदर डिमांड करते हैं कि लड़की एक बार कम सुन्दर चलेगी सबको लड़की बीसंदर चाहिए दहेज करना पड़े तो लड़की कम अच्छी चलेगी पर दहेज तो अच्छे ही चाहिए भाई सब ऐसी बात है कि नहीं कि नहीं एक से नहीं हां क्या विचार आपका थोड़ा बोल भी तो भाई या इसा कोई नहीं है कि यह जरूरी नहीं कि सब दहीं वांगे सब देखते हैं सब लड़की बख्स दोनों जिम्मेदार होते हैं मैंने इसको ऐसे रेका है जो लड़की वाले बोलते हैं कि हमें इस लेविल तक का लड़का चाहिए है यह बताईए पिंक की नाम बताया पारुल तो आपने इरादा किया जैसे भी शुप्रिया से बात कर रहे थे कि आप इंस सब्सक्राइब करेंगे तो इसलिए अपने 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 होने के बात इंसान जो जिसकी इच्छा होती है वही करता है और ने जाथ कि मैं हुआ कि और पूछ मुalone उलिए जो ने काहते हैं पहले पूछते हैं लड़के वाले की मन लड़के वाले चाहते हैं लड़की वाले यह कहते कि हमें निचे कहसे बिल्कूल बिल्कुल भी जही clicking अचिछे पस लड़की बड़की बैड ऐस्ट इचिमेंट जो कि हमको लगाता कि दरोगा लेकपाल पटवारी से अच्छा होता है नौकरी में ज्यादा कमाता है लेकपाल पटवारी ऊपर का ज्यादा कमाता है इसलिए उसका रेट 30 लाग है तो यह कैसे पारूल यह चीज़ा सुद्धा कभी दूर नहीं हो सकती क्योंकि जो जुन्हों ने रहे हैं क्योंकि व्हें व्हाल पोड यह प्रोड़ सादी में ह्रणा कि वह सबीचन बना चाहरे हैं उनके जिसाडी में क्योंकि चौक बना रहे हैं उनके बैसी नहीं जाई च्छ पर डिसे ср स्पने क्रण धny्ष आदी को जिए लिए 10 लेकर नि bekommt लिंचे आनल भी लिए कर रहे हैं यह एक मसला है अचा यह बताइए अभी मैं कुछ लड़कियों से बात कर रहा था जो जो एंसी की कैड़िट है और बड़े हो के आर्मी आर्मी ऑफीसर बनना चाहती है तो वह चीज कह रहे हैं कि हम जब रुड़की में जाते हैं एक्सराइज करने जॉब करने तो यह दो यह लूए हैं जब ज Жक्र गूर क हैं लड़कियों को पार बार थे कहां को ज ada टॉप जाए हुझे कोई यहां तो बहुत जाब है यह लिए में तो जाब हैं तु जादा है लौार झार को तो आफ तो बहुत था पर तो मैं आपको दो अधारन देता हूं एक जो पॉलिटिकली इंकरेक्ट है जो बहुत दिया जाता है कि हम सब बेहन बेटी वाले हैं तो यह सब को तुरंट समझ में आजाता ना लेकर अगर हम बेहन बेटी वाले ना भी हो मालीजे मेरे घर में कोई बहन नहीं है तब भी मुझे यह हक तो नहीं मिल जाता है ना कि कोई लड़की सड़क पर जा रही है तो मैं उसको घूर के देखू और अनकमफर्टिबल फील करा हूं आप सोचो कि आप एक ऐसी जगे बोजाओ जहां पर आप एकलोते फुरुश और वहां पर हजार दसजा लड़किया करना इन सिक्योर फील करना आप सोचो फट्स करो कि आप को लग रहा कि आप तो आप लड़कियों आप कही मोटर साइक प्ला के ले जा रहे हो आपको चार्शे गुंडे घर लें दर महसूस होता है ना तो डर तो आप लोगों ने फील किया है ना तो कोई लड़की सिर्व बाजार में चल रही हो और डरा महसूस कर रही है तो लड़के किसी दूसरे ग्रह से तो आते नहीं है तो दिस नोट फणी है जी मेरा नाम प्रियंका है और जैसे भी आपने बताया वी कि एंजिसी केड़िट आप से बोल रही थी कि गूर गूर के देखते हैं तो सर मैं भी एंजिसी केड़िट रही हूं मैंने बर्दमान से भी सी किया और मेरे बास एंजिसी भी थी वहीं बर ठीक है तो पूरे सर तीन साल तक मैं लड़कों के साथ ही रही हूं और मैंने आज तक जो भी किया है जो भी पढ़ाई कि है लड़कों के साथ ही कर रही हूं लेकिन तो होँ तो कोई कुछ कहा सकता है अगर हम सही है तो हमें कोई कुछ नहीं सकता है कि एक लड़की को कोई चलते वे लादका कुछ कहा सके एक सेने आप लोगो ने एक चीज गौर की होगी कि जब क्या नाम बता आप ने प्रियंका ने कुछ बोला तो लड़के तुरंट एक दम खुश होके कि देखो देखो हम सही सावित हुए यह प्रियंका का सत्य है वो पारूल का सत्य है पारूल ने वो स्टॉकिंग देखी है और प्रियंका ने वो नहीं देखी है तो इन दोनों के सत्य है आप लोग इतना खुश्मत होई है ना आप लड़के लड़किया गलत नहीं होती है एक दूसरे विशे पर चलते हैं तोड़ा सुन लीजिए मैं आप से यह जानना चाह रहा था आप लोगों से कि दरोगा बन टम क्या करना होता है शलम में Só hue आप लोग रहनिंग के प्रै общем करती है अबहुन नहीं है त मैसे कोई की प्रैक्टिस करता है रेगॲ़र है आच यहां और आप करती है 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 जी इस पर माइक पर बोलिए अभी बंदे बाकी में कर लेती है आप कर लेती है तो आप लोगों ने ऐसा सोच रखा किया तरह तोड़ा लल्किया इधर देखें भाई मैं भी आपके विकास सर की तरह टीचर ही मान लीजिए कि आप लोगों को ऐसा लगता है कि जब आप टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगी उसके बाद आप लोग यह शुरू करेंगी ऐसा कुछ है के दिमाग में नहीं सर कर देंगे हम फिजिकल पहले तैयारी की हुई है हमने तो मतलब लगता है हां कर देंगे अचा आप दिल्ली पुलिस में अले बहुत बढ़ाई आपको मेडिकल बाखी है अरे वह भी हो जाएगा बढ़िया से बिलकुल तुम लोग रहो कायदे से यह सेलेक्ट हो चुकी है ठीक है हरकत कुछ भी की है बाई हमारी फोटो खीच रहा ह मोंटी ठेहर जा तो मैं यह जानना चाहरा हूं कि यह कंचर जैसे हम लोग कई शहरों में जाते है क्या नाम है अपका नेहा जहली तो कई शहरों जाके यह देखते हैं कि जैसे लड़के सुभे-चुभे बैमेंटर खेलने गए दौडने गए वैसे लड़किया नहीं दिख माइंडेंडेंडेंडेंडें मैं मेरे सवाल कुछ आठा मेरा सवाल ये था कि खेल कए मेदानों में जितने लड़के नजर आते हैं उतनी लड़किया क्यों नहीं दिखती है मतलब लड़कियों के उपर डिपेंड करता है अगर उनको इंटरस्ट है तो खेले वो एक फैमिली प्रेशर हो जाता है मानती हुमें कभी कोई फैमिली नहीं अलाओ करती बट अगर कुछ करना है तो फैमिली इस्टेंड रेना पड़ेगा इंफ्रस्ट्रक्ट्चर होता है इस तरह का आपको एम खेलती है क्या नाम है जी तो जी तू कोई एम खेलती है नहीं तो भी आप डॉलल की प्रेक्टिस कहां पर करेंगी अपने गाउं में भाना कुछ बना हुआ यह सब्सक्राइब आपने जिक्र किया मुझे बहुत सारे लड़के दिखते हैं लगा सकते हैं लगा तो सकते हैं ठीक है तो फिर फिजिकल हो जाएगा पर उसके बाद क्या नाम है आपके नमस्ते तो आप प्रेक्टिस कर रही है एक दम रिटेंट टेस्ट की और इसकी अभी नहीं है पिर पहले की हुई है पर तो अभी बंद कर रखे फिलाल इस ताइम पर अभी जब आपने ये दरोगा की तैयारी शुरू की तो आसपास रिश्तेदारों की क्या रिक्शन थी नहीं हमारे पापाई ने खुद का खुद इसके इसके लिए कहा कि तू कर जौब कि हम त जान लेता हूं कई टीचर बोलते हैं कि हमारा ट्रांसफर इतनी दूर कर दिया तो हमारे मित रहें हमने एक वीडियो में कहा भी था आइस ऑफीसर है तो उन्होंने का भाई एक बात बताओ हम एक दूसरे राज्य के हैं हमारी नौकरी लगी हम यूपी काडर में आए हम अबर्णे के रहती है ृइंडी नहीं चैनल कियो रहती है घुरु आपको कोई निया कहां पर इतनी जानकारी नहीं है कि कौन बद्र कहा है सब्सक्राइब नीचे की तुरह पढ़ता है पूर्वी साइड में आज पास तो नहीं गाजीपूर पढ़ता है फिर आप इदर मिर्जापूर बनारा से लगता है उदा लगता है दक्षेंटा बिंदु है अरे भाई तोड़ा जे सूबे के हो उसके जिलों की लोकेशन तो जान लो गुरू है अभी को भाई कहते मुझे कौन सा नक्षा बनाना है है कुछ कहना जाओं जब तक ही आप हमारा administration और politicians के उपर आप एक example में आपको बताता हूं जब तक politician हर चीज के लिए administration को जिम्मेदार ठेराते रहेंगे तो हमेसा ही खेल हो या कोई भी सुचार विवस्ता हो हमेसा ही खराब मिलेगी जैसे आप समझ लिए हमारे करोना काल में यहां पर विवस्ता है खराब हुई थी तो मुख्यमंत्री महोद ने administration के उपर कारवाई करी जबकि पॉलिटीशन के उपर अंसरेबल नहीं होते जैसे यूपी विजनॉर में अगर कुछ खराब हुआ तो डियमोदे के उपर suspension आएगा और नहीं हांके विदायकों पर आसांसदों के उपर कोई answerable नहीं होगा जब तक इन तोनों में बैलेंसिंग नहीं होगी हर चीज की हम ज परमानेंट डिस्ट्रक्चर नहीं है इस पोर्ट्स का कल्चर नहीं है अचा यह तो बात हो गई आप लोगा इम्तिहान और सुसाइटी की इन जनरल चुंकि अभी दो चार मुद्धे हैं और उत्रप्रदेश में कुछी महीनों में चुना होना है यह चाबी किसकी है बाई यह सर प्रभाव तो पड़ी रहा है इससे क्या यह आपके लिए सबसे बड़ा मुद्धा है सबसे बड़ा मुद्धा आपके लिए क्या है चुनाओं में आएंगे यह तो हाँ जी बताईए आप वोट डालती है कितनी उमर है आपकी 21 तो आपका वोटर आईडी कार्ट बन यह तो चिंता की बात है अब इसके लिए आप सरकार को कैसे जिम्मेदार ठेराएंगे आपको ठाना चलाना होगा आगे चलके अगर आप दरोगा बन जाती है तो यह तो आपकी जिम्मेदारी है ना कि आप अपना वोटिंग कार्ड लेके आएं तो आप अभी 3-4 महीने है पोटिंग कार्ड ले आएंगी ना वोटर गार्ड बढ़िया अब मैं यह जानना चाहिए यह नहीं पूछूंगा आपसे कि आप किस पार्टी को वोट देती है क्योंकि मतदान गुप्त होता है है अलाकि कुछ बालक चिला-चिला के बता भी देंगे अभी थोड़ी देर म कि वो किसको सबोर्ट करते हैं वो भी उनकी मर्जी है मैं यह जानना चाहरा हूं कि जब आप वोट डालने जाएंगे आपका पहला वोट होगा बड़ी बड़ी बातें होती हैं दुनिया भर में फस्ट टाइम वोटर यंग वोटर वोटर च्वाइस वगरा वगरा ऐसे अं स Müdda मुक्यमंत्री का चेहरा पार्टी परिवार वालोंने एक बताया या मुड़त की विरादरी बिजनोर का मुद्धा रहेगा सबसे बड़ा be के लिए मेरे ली मुद्धा यह है मेरे लिए सबान व और चाहिए अन्रक्षन होना चाहिए हम लोगों को समान हर चीज में एक्वालेटी चाहिए मैं अच्छे कारे जो नेता करें उसको वोट जैसे कोई उधारन की कैसे क्वेल्टी तोड़ा इस मतलब गल्स बॉइस में क्वेलीटी होनी चाहिए और मतलब सब मैं क्वेल होनी चाहिए जो अच्छे काम करेगा तिक रहा है आफ ने तो नहीं है कि तो बात होई अगई ये भी तो ढिकत है ये एक दिकत है ये कई लोग फील करते है जी इज़ार तो बाती नहीं हुए अभी तक नमस्ते क्या नाम है आपका थाहिश नाज आपके लिए सबसे बड़ा मुद्द किया है आने वाले विधान समझ हुआ मेरे हिसाब सब्सक्राइब एक तो ताहिष की आवाज थोड़ी धीमी है आप लोग शोर करोगे तो बिल्कुल भी रिकॉर्ड नियोगी पोली तो एक्चुली जो है रोजगार को उपर जादा धिहान देना चाहिए और जैसे यूपी में इन्हों ने ये भड़ती निका यूवाओ के लिए तो इसमें ये कहीं ना कहीं है चुनाओ से रिलेटेड है कि मतलब यूवा जो है वो बढ़ जड़के वो जिस जो निकाली है मतलब वेकंसी वगरा तो उसमें वोटिंग करेंगे कि हाँ भई इन्हों ने बहुत अच्छा काम किया है रोजगार के लिए वेकंसी वगरा निकाली है हमारे लिए जॉब के लिए जिस तरही कैसे मतलब पढ़े लिखे होने के बावजूद भी लोग मतलब ऐसी घूम रहे हैं डिग्री लेने के बावजूद भी नोखरी ने मिल पाती है परेशान रहते हैं घरवालों के प्रेशर होता है कि काम दीक्षा आपके साब से सबसे बड़ा मुद्धा क्या है दीक्षा के लिए बिजनाओर की एक नौजवान लड़की के लिए जब वोट डालने जाएगी क्या वो फैक्टर होगा जिसको देख के वो तैह करेगी कि मेरा वोट किसको सबसे बड़ा तो रोजगार ही है क्योंक मेरा क्वालिफाई भी हुआ है जिसे एंटीपीस है उसमें मेरे 70 प्लस मांक्स है 76 और लोर पीसे मैंने वह वी क्लियर किया हुआ है जुनल स्टेंट में मेरा सब चीज होगी है बस ज्वाइनिंग रह गई है लिकिन कितने साल से अटकी है ज्वाइनिंग सर्य ये वेकेंसी प्रॉब्लम बस मुझे और सर बात यह होती है कि मतलब जब हम कहीं वी जाते हैं फिर यही बात होती है कि क्या कर रहे हो कोजिंग काफी टाइम हो गया करते हुए प्रॉब्लम यह नहीं कि शिलेक्शन नहीं हो रहा चाहे एक्जाम आज हो लेकिन अगर हमें 15 दिन बाद एक पार्टियां हैं जो अलग-अलग दावे करती हैं सपा बसपा रालोद कॉंग्रेस और भाच्पा जो रूलिंग पार्टी है आपको उनमें से किसका दावा दमदान लगता है रोजगार के मामले में रोजगार में तो सारे एक से सारे एक से सब नेताओं को दीक्षा ने रोजगारी है रोजगारी कई सरकारी लोग यह बोलते हैं कि भाग रहे हैं रोजगार क्रीटर बना चाहिए हम रोजगार क्रीट करें लोग आगे हमारे पास रोजगार मांगे और किया काम करते थे खुंद मैं ता करते ता था टैंक पर गनर थे कौन से टैंक पर टी 72 कितने साल साल सब्टर सब्टर को रिटाइट फॉजईयों के लिए कुछ कोटा भी होता है क्या पांस परसेंट कोटा एस पांस बढ़िया मैना से तैयारी हो रही है आहां सर गन्ने करें आएंगे आएंगे चौधरी और इदर भी तक नहीं गाएं गन्ना कैसे मुद्ध है बताई जरा गन्ने के रेड़ एक सब्सक्राइब हो रहा है इतना ध्यरी रखता आप लोगों ने गन्ने का पेमिंट टाइम पर नहीं मिलता है पर चोग दिन का वैलेड था ले गयों को रेट निशन फिक्स हुआ था लेकिन गवं में पंद्र सो चोदा सो शोड़स रुपे रेट विकता है इसके इसान बहुत दुखी है बहुत दुखी है गन्ने के रेट से आएंगे आएंगे हाजी बाई क्या नाम है आपका शुबम चौधरी शुबम चौधरी एक सरकार भेगंजी निकाली उससे बहले कोई वेकंशी निकालती सिर्फ उत्तरप्रदेश अख़वारं में वेकंश निकल पाती है वैसे कोई वेकंशी में निकल पाती है और इसमें आपको जोड़ना जाहेंगे रोजगार और गन्ने के लावा कोई और मुद्द्धा किसी बुल मिलता है हर घुर कोई तक होता है आता रहता है मतलVES लेकिन कोई गलत नहीं करता है तो अचिन में खत्र trong ड़िया चाने हो जौत फ्रेकी इस पर चुछिंट कश बार लाख क्या और की बनी चाहर ने से सरकार की देड़ान आयोक का मैंibad का वहा कुछ आयों सही चलें लाश्मा कुछ बिगड़ गया तो सारे नियूज में भी आ गई थी वहाद लेकिन नहीं हुआ कोछ भी लेकिन कहीं नहीं सरकारी मजबूर है उसे चुनाप के लिए लड़ना है तो करें काम को ना है इसलिए बाद ही है अच्छा जी क्या नाम है आपका अजे आप दरोगा क्यों ना चाहते है घरवालों की इच्छा है तुम्हारी के इच्छा है वैसे तो सब काम सही चल रहा है कोई दिक्कत ना है नोकरी लग जाएगी तो और थोड़ा सा गाहों परिवार में सब कर नोकरी है हमारी ना है इतना बढ़िया लड़का है सब लग जाएगी तो और अच्छा हो जाएगा इतना निश्कल जंग से बता रहा है बेरकुल सब चीज है है हाजी वाई सब क्या ना रहे यह सोचना यार आई गया पीछे है बड़े आराम से बैठे थे किनारे क्या नाम है आपका कुमार कुमार कुछ कहना चाहते है कोई को कुमार की जर्शन नियंत्रन होगा तब एरोस गारी दूर होगा है को जंसंक्या कैसे होगा इसे बोचसे शरकार कानून पारीट करें कि वह सी चलना पड़ेसा कि चाहते हैं था कौरी चैव VIIet कानूल कानूं जी लूग कहा है कि यहार हम तो गरीब है हमारे लिए मेडिकल सुविधाएं नहीं है और कानून बना दिया तो सरकार करें इसका इंतिजाम भी पहले मेडिकल सुविधाओं कर रहे कानून भाइचा अच्छा जिए अब मेरी एक राउंड की बात्चीत हो गई अगर आप मैसे कोई भी कोई बा है बादा रचवाइन किसान फैमिली से बिलौग करता हूं तो जैसा मेंडली पश्ची मीवी में गन्या पेमिंट रहते हैं लोग जैसा वहां रहते हैं जोड़िया नहीं थे में बाद आथा कुछ है जो गड़वर है सपा सरकार के मुकाबले बाचपा सरकार में काफी तूधार है वो 14 दिन वाला जो था त्थिए अधिक मारा मेल पड़ा है मुझे दूपास से है पूरा मैं में फाइनल हो गया पूरा पेमेंट पूरा पेमेंट नहीं हुआ और हमारे बजाज ग्रूप की बिलाई शुगर मील पढ़ती है बहुत बुरी सिती है उसकी चलो आप फिर बहिया 2017 में गन्ने का रेट बढ़ा था और अब तक गन्ने का नेट बढ़ नहीं बढ़ पाया तो आप सरकार से खुश हुए हैं जैसे जैसे राम मंदिर था चुल बहुत चाथा फैसला निमट गया सांती पूरबक और 370 कहीं ना कहीं वह संभीधान उसका चेंज था बहुत दिकत थी बहुत दूर हो गया और थोड़ा इसमया भरती की देख लो अभी जेल वाडर वाली बढ़ती हुई थी एक को सिस carbon invest दूरों पर जांप सा वॉट जीता जातरूं इन के जिल एक चैऑन गजाते हैं करये हो घुन प breaths के सबस्कारी जमीन पर ही देख लिए का प हैनिहां आप पहलनी होगे उत्ता पिर देश का एक भी जिला इसा नहीं होगा जहां पर इन्होंने सरकारी की जमीन कप जागा अपना कार्या लेना बना के रहें भू माफिया पर कारवाई हुई है कानून विवस्ता बहुत अच्छी हुई है अधर जैसे किसान आंदोलन चल रहा है पांच तारीकों मु कोटर जो नाराज है नहीं तो वह पार्टियों का भी तो इंफ्लेंस उसमें सपोर्ट सारा को सामने कोई नहीं आ रहा है लेकिन सब को पता है कौन-कौन सी पार्टी उन्हें सब्सक्राइब कर रहे हैं पर वह ऐसा होगा जो आंदोलन कर रहे हैं अगर यह गन्ने का कुछ बढ़ातरि करते हैं तो कहीं ना कहीं उसका बहुत बड़ा फरक पड़ेगा बहुत फर्क पड़ेका जिनगा पिमिट कि नहीं बढ़ता है लौक्दल का समर्थ पर्टम को गोट नहीं करेंगा क्यों मैं सब से बडזה क्नीटी जो है कभी भी सपा के कंडिटी में 2013 की वजए से 2013 की वजए से यह कह रहे हैं कि जो लोगदल सपोर्टर है वो सपा को वोट करने नहीं जाएगा यह बड़ी पॉर्टेंट चीज एक लास्ट कोश्चन मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं यह कई हम लोग जिलों में घूमें तो कहा गया कि अब कानून पुल नहीं होती जाम घर से चलते हैं बिल्कुल ठीक फील होता है आपको जिसमें जिसमें चाहिए कि लाइन ओर कानून योस्ता सब्सक्राइब कितना सुरक्षित महसूस करता है नागरे कि सब्सक्राइब कर आपको कॉंस्टेबल मिलेंगे और इस पेशली लड़कों के ल जाने में कोई भी प्रॉब्लम फिल नहीं होती कि हां मुझे कुछ डर लगेगा किसी बात का जी पारो लाबस पर कुछ जोड़ना चाहेंगी पहले से बैटर पहले क्या स्थिती थी पहले तो बहुत कुछ सुने को मिलता था लेकिन आप आसपास में ऐसा कुछ सुने को नह का यहां, मामला क्या हैं तो बाइए विदा का वकत हो गया सुने यह वाच्ची दाखों कैसे लगी कमेंट बोक्स में जरूर बता ही है और मेरे लिए यह कुछ बढ़े जरूरी राजनेतिक और सामाजिक सबक है जो इन नौजवान लड़के लड़कियों के मारफ़त हम तक पहुंचे आप देख रहे हैं ललन टॉप यूपी शुक्रिया